Very very good evening to all of you. तो आज हमारे बिजनेस मैथ्स में चैप्टर नंबर वन मैट्रिक्स और क्लास नंबर टू है। और आज की क्लास में हमारा टॉपिक, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स। तो डियर स्टूडेंट, आज हम समझेंगे कि मैट्रिक्स कितने टाइप्स के होते हैं, कितने प्रकार के मैट्रिक्स होते हैं। तो सबसे पहले जैसा आप अपने सामने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक होता है रो मैट्रिक्स, अब एक है कॉलम मैट्रिक्स, जीरो और null matrix, square matrix, triangle matrix, diagonal and scalar matrix और आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और इसको आप यूनिट मैट्रिक्स भी कहते हैं। तो अब आपके मन में सवाल होगा कि सर ये रो मैट्रिक्स क्या होता है, कॉलम मैट्रिक्स क्या होता है, डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होता है। आइए वन बाय वन इन चीजों को समझते हैं हम। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं विद रो मैट्रिक्स से कि रो मैट्रिक्स किसे कहते हैं। रो मैट्रिक्स में अगर आप देखते हैं तो यहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ आपको रो देखने को मिलेंगे। रो मैट्रिक्स किसे कहेंगे? रो मैट्रिक्स में सिर्फ आपको जो है रो देखने को मिलेंगे, इसमें आपका किसी भी तरीके का कोई कॉलम नहीं होगा, इसमें आपको जो है कॉलम देखने को नहीं मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कोई भी आप एक नंबर लिख लीजिए, three four five, number positive negative कुछ भी हो सकता है। तो यहां पर आपको, आपको जो है, यहां पर आपको रो मैट्रिक्स के अंदर आपको जो है एक आपको रो देखने को मिला। यहां पर नहीं, कॉलम तो होंगे, बिल्कुल कॉलम होंगे, लेकिन रो मैट्रिक्स में सिर्फ क्या होता है, एक रो होते हैं, ठीक है, सिर्फ वन रो होगा। कॉलम है, कॉलम कितने हैं आपके, ये भी कॉलम है, ये भी कॉलम है और ये भी कॉलम है। ऑर्डर क्या होगा इसका, इसका ऑर्डर क्या होगा, इसका ऑर्डर हम लिखते हैं m into N. M means कितने रो हैं, एक रो है। कॉलम कितने हैं, तीन कॉलम है। तो रो मैट्रिक्स किसे कहेंगे, रो मैट्रिक्स वो होगा जिसके अंदर रो कितने होंगे, सिर्फ एक रो होंगे। क्लियर है? तो क्या लिखा है, a matrix that has exactly one row is called a row matrix. For example, जैसे आप यहां देख रहे हैं तो यहां पर सिर्फ एक ही रो है, बट कॉलम आपके पास में यहां पर चार कॉलम है। तो इसका ऑर्डर क्या हो गया, one by four, one product four. Clear है जी? ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए। रो मैट्रिक्स क्लियर है? रो मैट्रिक्स किसे कहेंगे आप? रो मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स है जिसके अंदर आपको एग्जैक्टली वन रो आपको दिखेगा, एक से ज्यादा रो उसमें नहीं होंगे। कॉलम आपके ज्यादा होंगे बट रो मैट्रिक्स में एक रो होता है सिर्फ। क्लियर है जी? इसी तरीके से हम बात करते हैं कॉलम मैट्रिक्स की। तो कॉलम मैट्रिक्स में आपको कॉलम नजर आएंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपको रो नहीं होगा।
ये आपका कॉलम जो वर्टिकल होगा सिर्फ, इसको कॉलम मैट्रिक्स कहेंगे, जिसमें एक, एक आपका कॉलम देखने को मिलेगा, बट रो तो आपके पास में एक से ज्यादा रो आपको देखने को मिल रहे हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कॉलम मैट्रिक्स। तो बेसिकली आप समझिएगा रो, रो का मतलब आप समझते हैं जो हॉरिजॉन्टल होता है, तो एक ऐसा मैट्रिक्स जो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल है, सिंगल उसमें रो है, वो रो मैट्रिक्स हो गया। कॉलम जो कि आपका वर्टिकल है, तो वर्टिकल में एक ही कॉलम होगा और यहां पर रोज तो ज्यादा आपके होंगे। तो क्या कहता है यहां पर कॉलम मैट्रिक्स के बारे में, a matrix consisting of a single column is called a column matrix. और इसका क्या ऑर्डर लिखोगे, प-, इसको हम m into n, m means क्या होता है कि कितने रो हैं, तो रो कितने हैं इसके अंदर अगर आप काउंट करेंगे, पहले रो लिखते हैं हम, तो यहां पर थ्री रो है और आपके कॉलम कितने हैं यहां पर, कॉलम आपका एक ही है, तो थ्री वन का इसका क्या है, ऑर्डर है। क्लियर है। जीरो मैट्रिक्स भी कहते हैं और एक उसका जो है अल्टरनेट हम इसको नल मैट्रिक्स भी कहते हैं। सवाल अब ये कि जीरो मैट्रिक्स किसे कहते हैं, एक ऐसा मैट्रिक्स जिसके सारे एलिमेंट्स जीरो होते हैं उसको जीरो मैट्रिक्स या फिर आप उसको नल मैट्रिक्स आप उसको बोल सकते हैं, जैसा आप अपने सामने स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। ऑर्डर तो इसका है, इसमें कितने रो हैं अगर आप देखेंगे, इसमें रो कितने टू और कॉलम कितने हैं इसमें वन टू थ्री, कॉलम कितने इसमें थ्री कॉलम है। तो यह आपके पास में इसका ऑर्डर हो गया और इसमें सारे एलिमेंट्स आपको क्या देखने को मिलेंगे, जीरो, और इसी को हम क्या बोलते हैं, जीरो मैट्रिक्स और नल मैट्रिक्स इसको हम कहते हैं। क्लियर है जी। अब देखिएगा स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स हम उसे कहते हैं जहां पर आपके पास में स्क्वायर मैट्रिक्स में क्या होता है, जनरली स्क्वायर मैट्रिक्स में आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो है m और आपका n दोनों इक्वल होता है। इट मींस अगर आपके पास में थ्री रो है तो थ्री कॉलम होंगे, टू रो है तो टू कॉलम भी होंगे, मतलब जितने नंबर ऑफ रो होंगे उतने ही नंबर ऑफ कॉलम होंगे। तो आपके यहां पर आप एक बात आप कह सकते हो क्या कि number of, number of rows equals to number of column. जहां पर आपको number of row equals to number of column हो तो m इक्वल्स टू एन हो, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम जो है स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल देखेंगे जैसे आप कहें यहां पर आप बताइए कितने रो हैं इसमें, वन टू थ्री, कॉलम कितने हैं? वन टू थ्री, तो ये क्या है आपका, ये एक आपका स्क्वायर मैट्रिक्स है। यहां पर देखिए कितने रो है, टू, और यहां पे कॉलम भी कितने आपके टू, तो ये क्या है आपका स्क्वायर मैट्रिक्स है। Are square matrix of order three and two respectively. एक आपका यहां पर इस टू इसका ऑर्डर है और इसका ऑर्डर क्या है आपका थ्री टू थ्री। तो क्या कह रहा है कि आपका m into n matrix is said to be a square matrix of order if N if M, M equals to N, that is if it has the same number of columns are as rows, जितने इसमें नंबर ऑफ कॉलम्स है इत-, इतने ही इसमें नंबर ऑफ रोज होंगे, तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स। ये क्लियर है आपको? अब हम बात करते हैं यहां पर, हम बात करते हैं हम यहां पर इन अ स्क्वायर मैट्रिक्स। आप देखिएगा इन अ स्क्वायर, देखिए डायगोनल है ना, ऑलवेज आपको एक स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर ही देखने को मिलेंगे। डायगोनल, डायगोनल क्या होता है, मैं डायगोनल के बारे में बात कर रहा हूं। ये आपका एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, बताइए कैसे, क्योंकि आपके पास में एम क्या है, थ्री। चलिए कॉलम बताइए, कॉलम भी मतलब एन, एन क्या है थ्री, तो बताइए एम इक्वल्स टू एन है या नहीं है, तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स है। अगर जब भी आपका स्क्वायर मैट्रिक्स होगा तो स्क्वायर मैट्रिक्स में ही आपको डायगोनल देखने को मिलेंगे। ये क्या होता है, एक मैट्रिक्स का डायगोनल आपको होता है। अब बिल्कुल आप सिर्फ यही नहीं, आप इस ऑर्डर में भी देख सकते हैं डायगोनल, तो ये भी आपका क्या होता है, ये आपका जो है डायगोनल होता है। जो पिंक कलर से देख रहे हैं इसको भी डायगोनल कह सकते हैं आप, जो ग्रीन कलर में देख रहे हैं आप ये भी क्या होता है, इसका डायगोनल होता है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको एक स्क्वायर मैट्रिक्स में ही देखने को मिलेगा। म-, मान लें कि अगर कोई मैट्रिक्स स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है फॉर एग्जाम्पल, तो यहां पर आप बताएं डायगोनल क्या होगा। खैर ऑर्डर तो आपको पता है कि टू रो है और फोर कॉलम है, ये इसका ऑर्डर है। बताइए डायगोनल क्या होगा। तो यहां पर आपको डायगोनल मिसिंग रहेगा। तो डायगोनल कहां पर होता है, जो आपका स्क्वायर मैट्रिक्स होता है उसके अंदर ही आपको डायगोनल देखने को मिलते हैं। तो यहां पर अगर आप देखेंगे कि ये आपका क्या है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, और स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर जो पिंक कलर में ग्रीन कलर में ये क्या होता है, इसका डायगोनल होता है। सर टाइमिंग छह बजे की ही रहेगी क्या, आप सात बजे नहीं कर सकते हैं क्लास? चलिए इस बात पे बाद में चर्चा करेंगे हम। हाँ जी, अब क्या कहता है ट्रायंगल मैट्रिक्स। अब ट्रायंगल मैट्रिक्स, ट्रायंगल का मतलब क्या होता है आपको पता है, एक त्रिभुज तीन भुजा से जो बनता है एक ट्रायंगल। ट्रायंगल का आप शेप जानते हैं बेसिकली, और अलग-अलग शेप भी होते हैं ट्रायंगल के, जरूरी नहीं ऐसा हो, ऐसा शेप भी होता है ट्रायंगल का। बट मैट्रिक्स के अंदर ट्रायंगल मैट्रिक्स किस केस में बनता है, जैसे यहां पर आप देख रहे हैं ना, ये एक आपका एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, है या नहीं है बताइए। ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर ये क्या है आपका, क्योंकि यहां पर आपके पास में आपके कॉलम कितने थ्री और आपके रो कितने हैं थ्री, और इसके अंदर जो आपके पास में डायगोनल है ये, और डायगोनल से नीचे आपके पास में सारे के सारे क्या है, डायगोनल से नीचे सारे के सारे आपके जो एलिमेंट्स हैं वो क्या है, जीरो है। तो ये आपका एक ट्रायंगल बनाएगा। ये क्या बना रहा है आपका, एक ट्रायंगल बना रहा है। कैसे देखें, इन जीरो को अगर आप कनेक्ट कर देंगे तो एक ट्रायंगल बनेगा, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रायंगल। और ये आपका देखेंगे, ये आपका ट्रायंगल कहां बन रहा है, नीचे बन रहा है ना, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे लोअर ट्रायंगल मैट्रिक्स।
क्लियर है? और एक जो है आप जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर अगर आप देखें तो आपके पास में रो कितने हैं, वन टू थ्री फोर, और आप देखें कॉलम कितने हैं, वन टू थ्री फोर। तो ये भी आपका एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और स्क्वायर मैट्रिक्स में आपका एक डायगोनल होता है, जो कि आप देख पा रहे हैं कि आपका कुछ इस तरीके से आपका ये क्या रहने वाला है, आपका डायगोनल रहने वाला है। और डायगोनल से ऊपर सारे एलिमेंट्स क्या हैं आपके, जीरो। अगर आप इसको कनेक्ट कर दोगे तो क्या बनेगा आपका एक ट्रायंगल, बट ये ऊपर ट्रायंगल बन रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम अपर बोलेंगे। क्लियर है जी? तो क्या होते हैं हमारे पास में बेसिकली दो होते हैं, एक तो लोअर होता है और एक क्या होता है, एक अपर ट्रायंगल मैट्रिक्स होता है। तो ट्रायंगल मैट्रिक्स एक स्क्वायर मैट्रिक्स में बनता है और स्क्वायर मैट्रिक्स में डायगोनल के नीचे वाले एलिमेंट सारे जीरो होंगे तो लोअर ट्रायंगल मैट्रिक्स, और अगर डायगोनल के ऊपर वाले सारे एलिमेंट अगर आपके जीरो होंगे तो अपर ट्रायंगल मैट्रिक्स कहते हैं इसको। क्लियर है जी? इन बातों को समझ पा रहे हैं? आप कह रहे हैं कि डायगोनल मैट्रिक्स किसे कहते हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स किसे कहते हैं। स्क्वायर मैट्रिक्स देखिए, आप स्क्वायर मैट्रिक्स को डायगोनल मैट्रिक्स भी आप बोल सकते हैं, ठीक है ना। एक डायगोनल मैट्रिक्स और एक स्क्वायर मैट्रिक्स, दोनों आप जो है एक को ही आप बोल सकते हैं। बट इसमें बताया गया डायगोनल मैट्रिक्स नहीं होता है, मैंने आपको बताने की कोशिश की गई कि डायगोनल होता क्या है मैट्रिक्स के अंदर। अब यहां पर आपके पास में जैसे कि डायगोनल मैट्रिक्स, तो मैट्रिक्स के अंदर डायगोनल कहां होता है, जैसे यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर आपके पास में डायगोनल मैट्रिक्स उसको कहेंगे आप जिसमें कि सारे के सारे आपके, फॉर एग्जांपल ये आठ मान लीजिए, ठीक है। इसमें क्या होगा कि इसमें सिर्फ डायगोनल पर ही नंबर होंगे, क्लियर है, सिर्फ डायगोनल पर ही आपको एलिमेंट्स मिलेंगे, अदर एलिमेंट्स सारे के सारे क्या मिलेंगे आपको, जीरो। तो डायगोनल में आपका डायगोनल मैट्रिक्स जब होता है जब इसके जो है सारे के सारे सिर्फ और सिर्फ आपको डायगोनल पर ही आपको जो है डिफरेंट एलिमेंट्स नजर आ रहे हैं और इसके लोअर इसके अबव सारे एलिमेंट्स क्या होंगे आपके, जीरो होंगे। इसको डायगोनल मैट्रिक्स कहते हैं। क्लियर है ना? और डायगोनल मैट्रिक्स एक अलग चीज है, ये डायगोनल मैट्रिक्स है और डायगोनल एक अलग चीज है। डायगोनल तो यहां पर भी है, जैसे आप देखिए ये डायगोनल है बट ये डायगोनल मैट्रिक्स नहीं है। क्लियर है? ये एक स्क्वायर मैट्रिक्स है और ये इसका एक डायगोनल है, डायगोनल मैट्रिक्स नहीं है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो यहां पर अगर आप देखते हैं तो ये क्या है आपका, ये एक आपके पास में डायगोनल है, ठीक है जी, और इस डायगोनल पे नंबर है और इसके सारे एलिमेंट क्या आपके पास में जीरो है। चलिए बात करते हैं यहां पर हम स्केलर मैट्रिक्स। स्केलर मैट्रिक्स क्या होता है कि यहां पर आपके डायगोनल मैट्रिक्स आप बोल सकते हैं, डायगोनल मैट्रिक्स बिल्कुल आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन सारे नंबर क्या होंगे आपके, सेम होंगे, बिल्कुल एक डायगोनल पे सारे के सारे नंबर क्या मिलेंगे आपको, सेम मिलेंगे और आपके पास में बाकी अदर एलिमेंट जीरो मिलेंगे और वो सेम नंबर होने की वजह से इसको स्केलर मैट्रिक्स बोलेंगे और ये डायगोनल मैट्रिक्स भी है क्योंकि डायगोनल मैट्रिक्स में भी अदर एलिमेंट्स क्या होते हैं, जीरो होते हैं। क्लियर है? A diagonal matrix whose all the diagonal elements are equal is called a scalar matrix. तो ये डायगोनल मैट्रिक्स है बट सारे एलिमेंट्स इसके सेम होने की वजह से नहीं, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जिनके पास में इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स था तो वो पढ़े हुए काफी टाइम हो गया, वो जब तक के लिए बच्चों ने पढ़ा जब उसके एग्जाम था, क्योंकि वो भी इतना अच्छा, कुछ बच्चे हो सकते हैं जिनको याद हो अच्छे तरीके से, लेकिन आप पूरा भरोसा रखिए, आप खुद बताइए आप अपने बारे में कि आपने चलिए जो सब्जेक्ट इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा था उसमें से कितना ज्ञान आपके पास में है। नहीं, जीरो हो जाता, सबका जीरो हो जाता है। हाँ, एक दो बच्चे हो सकते हैं जो टच में रहे हों तो उनको याद रहो रहे, लेकिन अदरवाइज जीरो हो जाता है। तो सब बराबर है यहां पर। हाँ जी, देखिए जरा आगे क्या कहता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स और यूनिट मैट्रिक्स। देखिएगा, एक डायगोनल मैट्रिक्स, एक स्केलर मैट्रिक्स जिसके सारे डायगोनल पे एलिमेंट्स वन ही हो, तो ये आपका एक यूनिट मैट्रिक्स हो जाता है। तो आपका डायगोनल मैट्रिक्स जहां पे डायगोनल पे नंबर होते हैं, अदर एलिमेंट्स क्या होते हैं आपके जीरो, और जब डायगोनल के सारे नंबर्स आप, सारे एलिमेंट्स आपके क्या हो, इक्वल स्केलर मैट्रिक्स, और वो अगर एलिमेंट्स वन वन है तो आपके पास में यूनिट मैट्रिक्स आपका कह देगा, या फिर आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपका होगा। तो ये आपका आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, ऑर्डर आपको पता है इसका क्या है, थ्री थ्री का उसका ऑर्डर है। क्लियर है जी, समझे इस बात को आप समझ पाए? पहले बताइए, कंटेंट अपडेट मैंने करा है इस बार का, क्लियर है? तो कंटेंट अपडेट करा तो कंटेंट टाइप होने में समय थोड़ा सा लग गया, इसलिए क्लासेस भी थोड़ी सी दो दिन लेट स्टार्ट हुई थी, और आज थोड़ा सा उसमें जो है फाइनल वो कंटेंट होकर के आज जो है वो आ जाएगा। कंटेंट अभी थोड़ा सा ही था तो इसलिए आज की क्लास बहुत शॉर्ट होगी, बट नेक्स्ट क्लास में कंटेंट आपका पूरा का पूरा हो जाएगा। बताइए कोई डाउट है यहां तक आपको? आप ये बताएं पहले, कोई डाउट आपको? ट्रायंगल मैट्रिक्स में जैसे आप पूछ रहे हैं मुझसे दिया कि डायगोनल के नीचे के एलिमेंट या तो सारे जीरो होंगे, डायगोनल के अबव के एलिमेंट या तो सारे जीरो होंगे, तभी वो ट्रायंगल मैट्रिक्स होगा। ठीक है जी, क्लियर है? आइडेंटिटी मैट्रिक्स डियर वो होता है, देखिएगा एक डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, जिसके सिर्फ डायगोनल पर ही आपको एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे, अदर एलिमेंट्स जीरो भी एक एलिमेंट्स होता है बिल्कुल, बट वो अदर एलिमेंट्स क्या होंगे आपके, जीरो होंगे, वो डायगोनल मैट्रिक्स है। क्लियर है जी? और अगर आपके उस डायगोनल के जो एलिमेंट्स है सारे अगर इक्वल हुए, सारे सेम हुए, तो वो स्केलर मैट्रिक्स हो गया। डायगोनल स्केलर, डायगोनल मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं उसको, उसको स्केलर मैट्रिक्स भी बोल सकते हैं। और वो जो सारे नंबर सेम है, अगर वो सारे वन वन हुए तो वो हमारे जो है आइडेंटिटी मैट्रिक्स या यूनिट मैट्रिक्स होगा। क्लियर है? मैं डिफरेंशिएट करके दिखाता हूं। जैसे कि आपका डायगोनल मैट्रिक्स क्या है, मैं डायगोनल मैट्रिक्स की बात कर रहा हूं, ठीक है जी। डायगोनल मैट्रिक्स क्या होगा? डायगोनल मैट्रिक्स आपके पास में ये क्या है आपका, ये आपका एक डायगोनल मैट्रिक्स है, जहां पर नंबर सिर्फ कहां में देखने को मिलेंगे आपको, आपको डायगोनल पे देखने को मिलेंगे। अब स्केलर मैट्रिक्स क्या होगा आपका? स्केलर मैट्रिक्स आपके पास में होगा, फॉर एग्जांपल यहां पर आप देखें, यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहां पर सारे के सारे नंबर अगर सेम हो जाते हैं तो ये स्केलर मैट्रिक्स हो जाएगा। और अगर यहीं पर अगर आपको, अगर आप यहीं देखें, अगर ये डायगोनल सारे के सारे अगर वन हो जाते हैं तो ये आपका आइडेंटिटी या यूनिट मैट्रिक्स होता है। क्लियर है? ठीक है। लेकिन इसको भी डायगोनल मैट्रिक्स बोलोगे, इसको भी डायगोनल मैट्रिक्स बोलोगे और इसको भी डायगोनल मैट्रिक्स बोलोगे। क्लियर है? इसको आप डायगोनल मैट्रिक्स और स्केलर मैट्रिक्स दोनों कह सकते हो, क्योंकि इसके अंदर डायगोनल मैट्रिक्स है प्लस में सारे सेम है तो स्केलर मैट्रिक्स है। इसको आप डायगोनल मैट्रिक्स बोल सकते हो, इसको स्केलर मैट्रिक्स बोल सकते हो क्योंकि सारे सेम है, और इसको आप आइडेंटिटी और यूनिट मैट्रिक्स भी बोलेंगे। क्लियर है जी? समझ में आया आपको? ठीक है जी। तो आपको टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स आपको समझ में अच्छे से आ गया कि कौन सा मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं। ये सब कुछ आपको मिल जाएगा कंटेंट में। अब कंटेंट थोड़ा सा अपडेट हो रहा है क्योंकि आपका जो है, अ, सिलेबस में कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर हम कंटेंट को अपडेट करते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ऐड करते हैं, और मैं आपको जो है टेन ईयर भी कंटेंट के साथ में ऐड कर रहा हूं। तो टेन ईयर ऐड कर ताकि हम एक चैप्टर को कंप्लीट करें, तो उस चैप्टर के एंड में, जैसे ये चैप्टर मैं पूरा कंप्लीट कर दूंगा, चैप्टर को पूरा समझा दूंगा, तो फिर जो आखिरी के जो क्लासेस होंगी, चार पांच क्लासेस होंगी, वो सारा का सारा मैं प्रीवियस ईयर जो मैट्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं उस क्वेश्चंस पे हम डिस्कशन करेंगे, और खासकर जो लेटेस्ट जो प्रीवियस ईयर में जो करंट ईयर में आए हैं, बहुत पुराना पेपर नहीं लेंगे अभी, last to last year, last year, ऐसे कुछ पिछले पांच सात आठ साल के हम क्वेश्चंस को उठा करके देख लेंगे और उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जब आपसे वो क्वेश्चन अपने आप होने लग जाएंगे तो कॉन्फिडेंस खुद आ जाएगा कि हाँ मैट्रिक्स से क्वेश्चन आता ही आता है और ये आपका कंफर्म हो गया। हर चैप्टर को हम इसी तरीके से आगे पढ़ते हुए चलेंगे। क्लियर है जी? कोई डाउट? हाँ, स्केलर मैट्रिक्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो सकता है। क्लियर है जी? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास बहुत छोटी रही कंटेंट की वजह से, बट नेक्स्ट क्लास आपकी पूरी लंबी रहने वाली है क्योंकि हम पढ़ने वाले हैं अलजेब्रा ऑफ मैट्रिक्स, जहां पर अब हम दो मैट्रिक्स को ऐड करना सीखेंगे, सब्ट्रैक्ट करना सीखेंगे, मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। क्लियर है?
उनको ट्रांसपोज करना सीखेंगे और हम इक्वलिटी ऑफ मैट्रिक्स के बारे में हम समझेंगे। तो नेक्स्ट क्लास बड़े इंपॉर्टेंट है, अभी तो इंट्रोडक्शन ही चल रहा है मैट्रिक्स का, आज तक तो इंट्रोडक्शन ही हुआ, आज तक तो बड़ा बेसिक ही हुआ, अब नेक्स्ट क्लास से थोड़ा सा आपका लेवल धीरे धीरे आपका इनहेंस होता हुआ नजर आएगा। क्लियर है जी? थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।